नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका Indian dish by dev में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही Khasta बहुत ही crispy मठरी।
मठरी।
तो आप इस recipe को जरूर ट्राई करें और अगर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।
कटोरी से मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो कटोरी गेहूं का आटा, एक कटोरी लगभग सूजी। मैंने यहाँ पे बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो मोटी वाली सूजी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक। तीखा के लिए मैं यहाँ पर लूंगी आधे चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधे चम्मच हल्दी पाउडर, इससे कलर अच्छा आ जाएगा। आधे चम्मच मैं यहाँ पर लूंगी अजवाइन। अजवाइन को हमेशा हाथों से इस तरह मसल के डालें, इससे इसका जो फ्लेवर है अच्छे से बाहर आ जाएगी। आधे चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर, दो पिंच जितना हींग। हींग और अजवाइन से पेट में जो गैस और कब्जी की प्रॉब्लम होती है ना, वो नहीं होगी। चटपटा टेस्ट के लिए मैं यहाँ पर इस्तेमाल करूंगी चाट मसाला, आप चाहे तो अमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब सारे मसाला के साथ में एक बार आटे को जो है अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि हमारा मसाला आटे के साथ मिक्स हो जाए। और हमने यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर और कुटी हुई मिर्ची भी डाला है। अगर आपको तीखा कम पसंद है तो फिर आप मिर्ची अपनी आवश्यकता के अनुसार कम ज्यादा कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे सारे मिश्रण को जो है अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मठरी को Khasta बनाने के लिए मैं यहाँ पर इस्तेमाल करूंगी चार छोटे चम्मच ऑयल। आप चाहे तो ऑयल की जगह पे घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर मक्खन का। अब ऑयल को भी एक बार आटे के साथ में अच्छे से मिक्स कर देंगे और तेल को हमें तब तक मिक्स करना है जब तक आटे के साथ में तेल अच्छे से मिक्स ना हो जाए। आप चाहे तो इस तरह दोनों हाथों की सहायता से भी इस तरह मसल मसल के मिला सकते हैं, यानी मिक्स कर सकते हैं। इससे भी आपका जो मिश्रण है जल्दी मिक्स हो जाएगी। आप देख सकते हैं हमारा जो मोरन है ये बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आपको इस बात का अंदाजा नहीं लग पाता है तो फिर आप थोड़ा सा इस तरह से मुठरी उठाइए आटे का और इसे ऐसा कीजिए। यह देखिए बिल्कुल लड्डू की तरह बन रही है, बिल्कुल नहीं टूट रही है, यानी हमारा जो मोरन है बिल्कुल परफेक्ट है। आप जितने बार इसे उठाएंगे और मुट्ठी बंद करेंगे ये अपने आप ही जो है मुट्ठी बंद हो जाएगी। यानी आपका जो मोरन लिया है आपने वो बिल्कुल परफेक्ट है। और अगर मुट्ठी बंद नहीं होती तो, तो फिर आप उसमें एक या फिर दो चम्मच ऑयल का इस्तेमाल और करें। अब मैं यहाँ पर लूंगी नॉर्मल पानी, इसे थोड़ा थोड़ा मात्रा में डालेंगे, तैयार करेंगे। आटे को नहीं हमें बहुत ज्यादा सॉफ्ट लगानी है और नहीं बहुत ज्यादा टाइट लगानी है। हमने यहाँ पे आटा को लगाकर बिल्कुल रेडी कर लिया है। तो हमने इसमें सूजी ऐड किया है, तो इसलिए इस आटे को हम पांच से सात मिनट के लिए ऐसे ही रख देंगे ढककर। इससे हमारी सूजी जो है फूल जाएगी और आटा सेट हो जाएगी। देख सकते हैं हमने यहाँ पे इस टाइम आटा इस तरह से लगाया है, इस तरह नॉर्मल रोटी के लिए लगाते हैं उससे थोड़ा सा टाइट है। तो दोस्तों सात मिनट हो चुकी है। आप देख सकते हैं हमारा जो आटा है ये बिल्कुल पहले से थोड़ा सा टाइट हो चुकी है सूजी फूलने की वजह से। तो चलिए अब हम इसके तोड़ लेते हैं पेड़ा। और इसके पेड़ा है ना थोड़ी सी बड़ी साइज के तोड़ लेनी है इस तरह, यानी दो रोटी जितने की। और सेम तरीके से कर लेना है जिस तरह हम रोटी के लिए करते हैं, बिल्कुल गोल गोल दोनों हथेली के बीच में इस तरह रखकर हल्का सा फिर इस तरह दबा देंगे। और यहाँ पे मैं छिड़क रही हूँ थोड़ा सा आटा। अब इसे सेम तरीके से रोटी के जैसा बेल लेंगे जिस तरह हम नॉर्मली रोटी बेलते हैं, और इसे रोटी से थोड़ा सा पतला बेल लेना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसे इस तरह से बेल लिया है, लेकिन मैंने इसे थोड़ा बड़ी साइज का बेल लिया है। आप चाहे तो इसे छोटी साइज में भी बेल सकते हैं। अब हम इसमें आधे छोटे चम्मच जितना ऑयल डाल देंगे। आप चाहे तो घी या फिर बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑयल को अच्छी तरह इस तरह फैला देंगे, इससे हमारी जो परतें बनेगी वो बिल्कुल नहीं चिपकेगी। और फिर से हम इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा गेहूं का आटा और आटे को भी हाथ से हल्का सा फैला देंगे इस तरह से, ताकि ये चारों तरफ जो है अच्छे से फैल जाए। हम इसे एक बार इस तरह से फोल्ड कर देंगे। करने के बाद में फिर से हम थोड़ा सा यहाँ पे ऑयल लगा लेंगे। ऑयल को एक बार हाथों से फिर से इस तरह लगा देंगे। इसके ऊपर हम थोड़ा सा वापस से आटा डाल देंगे। आटे को हाथों से इस तरह कर देंगे और इस साइड से भी हम सेम तरीके से करेंगे। इस साइड को भी हम इस तरह से कर लेंगे, यानी जिस तरह हम चौकोर वाले पराठा बनाते हैं ना, सेम तरीके से आपको कर लेनी है। इस तरह से सेम इसी तरीके से हम चौकोर वाले पराठा बनाते हैं ना, बस वैसे ही कर लेनी है। ये पर चिपके नहीं, इसलिए हम थोड़ा सा आटा फिर से लगा लेंगे और एक बार हम इसे फिर से बेल लेंगे और इस बार हमें इसे लंबा बेल लेना है। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसे इस तरह से बेल लिया है। इस बार आपको इस तरह से बेल लेना है ताकि जिस टाइम आप कटिंग करो उस टाइम आपका जो शेप है बिल्कुल परफेक्ट हो। आप देख सकते हैं सेम तरीके से है चारों कोना। और अब हम इसमें फिर से एक छोटे चम्मच जितना ऑयल डाल देंगे। ऑयल को हम हाथों की सहायता से इस तरह फिर से फैला देंगे। आप चाहे तो ब्रश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप ज्यादा परतों वाली मठरी बनाना चाहते हैं तो फिर आप इस तरीके का इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे परतें भी ज्यादा बनेगी, साथ ही आपको चिपकने की जो प्रॉब्लम होती है वो बिल्कुल नहीं होगी। इसे हम इसमें डाल देंगे आटा। आटे को हम फिर से एक बार इस तरह मिक्स कर देंगे ऑयल के साथ में और इसे हम सेम तरीके से वापस से फोल्ड कर देंगे जैसे हमने पहले किया था। तो जी हो गया हमारे बिल्कुल तैयार। दोस्तों ये काफी बड़ा है तो इसके बीच में हम कर देंगे इस तरह कट, ताकि हमें बनाने में जो है थोड़ा आसानी हो। अब हम इसके छोटे छोटे यानी आधी इंच जितना जो है कट लगा लेंगे इस तरह। तो दोस्तों आप देख सकते हैं दो कप गेहूं के आटे से बिल्कुल बहुत ही बढ़िया और बहुत ही लच्छेदार मठरी बनकर बिल्कुल रेडी है। तो चलिए क्यों ना इसे तल लेते हैं। तो हमने यहाँ पे मीडियम गरम कर लिया है। अब हम यहाँ पे डाल देंगे। हमने मठरी को डाले हुए दो मिनट हो चुकी है और गैस को हमने इस टाइम मीडियम टू लो के बीच में कर रखा है। तो देख सकते हैं अपना आप ही जो है मठरी ऊपर आ चुकी है। ज्यादा खस्ता बनाना चाहते हैं तो आप इसे धीमे गैस पर ही फ्राई करें, इससे आपका जो मठरी है वो बिल्कुल खस्ता बनेगी। तो दोस्तों हमने मठरी को लगभग दस से बारह मिनट तक जो है धीमे गैस पर फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं, देखने में आपको लग रहा होगा ये बहुत ही ज्यादा खस्ता और कुरकुरे बनी है। तो चलिए अब हम इसे उतार लेते हैं और सेम तरीके से जो है सारे मठरियों को बनाकर तैयार कर लेते हैं।
तो दोस्तों तैयार है हमारा खस्ता और कुरकुरे मठरी। तो आप इस मठरी को एक से डेढ़ महीने तक एयर टाइट वाले डब्बे में स्टोर करके रख सकते हैं। टी टाइम snacks या फिर चाय के साथ आप इसे एंजॉय करें। आप इस recipe को जरूर ट्राई करें।